नमस्कार दोस्तों, आज भारतीय वायुसेना से जुड़ी एक बेहद बड़ी खबर लेकर आई हूं। चालू वित्तीय वर्ष के समाप्त होने से पहले भारतीय वायुसेना को 16 तेजस और फाइटर एयरक्राफ्ट Mk1A सौंप दिए जाएंगे। भारतीय वायुसेना के लिए एक लाइक तो बनता है। भारतीय डिफेंस की बढ़ती ताकत तो कुछ लोग के लिए चिंता का विषय बन गया है। डिटेल में समझते हैं, इससे पहले मेरे लाल वाले बटन को जरूर दबाएं। इस बात की जानकारी खुद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर उन्होंने पुष्टि की है कि 21 मार्च 2025 से पहले भारतीय वायुसेना को ये 16 नए तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट मिल जाएंगे। सोचिए, भारतीय वायुसेना के पास जल्दी ही 16 नए तेजस एयरक्राफ्ट होंगे। इस समय जब चीन अपनी मिलिट्री पावर को तेजी से बढ़ा रहा है, यह डिलीवरी भारतीय वायुसेना के लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित होगी। तेजस अपने साथ अधिकतम 13,500 किलोग्राम का टेक ऑफ वेट ले जा सकता है। इसमें जनरल इलेक्ट्रिक का F four fourteen I N S S six turbofan engine इस्तेमाल किया गया है, जो इसे 1.5 मार्क की स्पीड और 850 किलोमीटर की कॉम्बैट रेंज देता है। तेजस एयरक्राफ्ट की बात करें तो यह पूरी तरह से भारत में निर्मित है। यह सिंगल सीट, सिंगल इंजन और एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। इसकी लंबाई करीब 43 फीट है और इसका खाली वजन लगभग 6,560 किलोग्राम है। तेजस एयरक्राफ्ट 8 एक्सटर्नल हथियारों को ले जा सकता है, जिसमें air to air missile, air to surface missile, बम और रॉकेट्स शामिल हैं। यह दुश्मन पर आसानी से हमले कर सकता है। इस समय पर डिलीवरी भारतीय वायुसेना की ताकत को बढ़ाने में अहम भूमिका निभाएगी। ऐसे कमिटमेंट्स न केवल हमारी मिलिट्री पावर को मजबूत करेंगे, बल्कि देश की सुरक्षा को भी सुनिश्चित करेंगे। ये वीडियो सभी ग्रुप में शेयर करें ताकि वीडियो पड़ोसियों तक पहुंच जाए। भारतीय वायुसेना की ताकत का एहसास हो तो मिलती हूँ अगले वीडियो में।
को अब इंटरसेप्टर रोल्स में बेटर परफॉर्मेंस के साथ इस्तेमाल किया जा सकेगा।
जय हिंद, जय भारत।